ओ जानू कितने चैप्टर तैयार हुए तमका? हमका चार चैप्टर तैयार हो गया तमका। पता चले जब पेपर आए तो उस दिन आपने टॉपिक तैयार। फंडा क्लियर रखो, दिमाग का खोपड़ा खोलो और सोचना शुरू करो कि आपके पास केवल पांच दिन है। बात समझ आया कि नहीं आया बशीर सर? कितने दिन है कि नहीं आया? तो गधेड़ों की तरह ऐसे नहीं पीडीएफ डाउनलोड कीजिए, जब पीडीएफ डाउनलोड पीडीएफ डाउनलोड तो बस उसी को पढ़ना शुरू कर दें ना। सुनना मेरी पूरी बात और उसी पेशेंट के बारे में बताना। ली चैटरियल प्रिंसिपल बहुत बार पूछा है, ठीक है, लॉजिकली पढ़ के जाना इसको, एसिड बेस के बारे में। अल्लाह हाफिज, अल्लाह राखा, शुभ रात्रि, जय हिंद, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम। हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, नमस्ते, सत श्री अकाल, क्या हाल छे? फरजाना, रुखसाना, सरदीप सिंह, गुड्डू, प्रकाश, मुकेश, राहुल, करण, क्या हाल है? सब बढ़िया है, सब बढ़िया है सर। एक बार थम्स अप कर दो सबके सब, फिर मैं आपको बताता हूं कि केमिस्ट्री को कैसे लेके चलना है। समझ आया कि नहीं आया? किसी से डरने की कोई जरूरत नहीं है। सबको केमिस्ट्री मुश्किल का लगता है, मुश्किल लगता है, मुश्किल लगता है, बट ये मुश्किलात आपकी मैं दूर करेगा। कौन करेगा? अपन करेगा। खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। चलो सबसे पहले मैं बात करता हूं अपनी प्यारी केमिस्ट्री का। हाँ, एक्चुअली में ये है डेड सब्जेक्ट, बट हम इसको करेंगे जिंदा। क्या करेंगे? जिंदा। मेरी बात ध्यान से समझो। जैसे अभी के आपका इंग्लिश का पेपर बहुत बेहतरीन हुआ होगा, मुझे पता है इंग्लिश का पेपर आसान आया था। और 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 अच्छे से मैं बात करूं तो अब आपने ये नहीं सोचना कि यार केमिस्ट्री का खत्म हो गया, अभी मैं रस ले लेता हूं या रस ले लेती हूं। नहीं सोचना है बशीर साहब, आपने ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना। फंडा क्लियर रखो, दिमाग का खोपड़ा खोलो और सोचना शुरू करो कि आपके पास केवल पांच दिन है। बात समझ आया कि नहीं आया बशीर सर? कितने दिन है? पांच दिन है। तो इस पांच दिन में आपने केमिस्ट्री बेहतरीन तरीके से तैयार करनी है, क्योंकि पूरे साल तुमने पढ़ा नहीं है, इसलिए तो थंबनेल देख के इधर आया है। बाद में क्लियर करना चाहता हूं, मुंह पे करना चाहता हूं कि भाई तुमने पढ़ा कुछ नहीं है, इसलिए तो तुम इधर आया है। समझ आया कि नहीं आया? आ गया बशीर सर समझ। अच्छा सर, पढ़ना कैसे है? पढ़ना मैं आपको बताऊंगा, मैं डिस्कस करूंगा तीन चीजें आपके साथ। कितनी चीजें? तीन चीजें। एक पेपर पैटर्न डिस्कस करेंगे कि पेपर आता कैसा है, पैटर्न क्या है। दूसरा मैं एक स्ट्रेटेजी दूंगा कि आपके पास जो पांच दिन है उसको यूटिलाइज कैसे करना है, और एट the end में आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक बताऊंगा कि कौन कौन से टॉपिक कैसे लेके चले, और वीडियो पूरी देखना क्योंकि आप पीडीएफ डाउनलोड कर लोगे टेलीग्राम से, फिर जाके टेलीग्राम से फिर वो टॉपिक करने ल, करने लग जाओगे, बट उन टॉपिक्स में भी कुछ सब टॉपिक्स हैं जो मैंने शायद पीडीएफ में ना दिए हो, मैं बोलूंगा उस चीज को। बात समझ आई कि नहीं है? तो गधेड़ों की तरह ऐसे नहीं पीडीएफ डाउनलोड कीजिए, जब पीडीएफ डाउनलोड पीडीएफ डाउनलोड तो बस उसी को पढ़ना शुरू कर रहे हैं ना। सुनना मेरी पूरी बात और उसी पे अमल करना। बात समझ आया नाजिया?
पांच दिन के बाद पेपर है, तो पूरी बात अपन का समझना है। समझ आया कि नहीं है? मुझे सुनना है। ठीक है सर। अच्छा जी, पेपर पैटर्न क्या रहेगा? पेपर में होंगी चार सेक्शनें। कितनी सेक्शन है बशीर? चार सेक्शनें। कौन कौन सी section? Section Amina, Babita, Chunnu and Dolly. Okay sir, section A जो होगा उसमें एमसीक्यू और ऑब्जेक्टिव होंगे। एक नंबर का क्वेश्चन होगा, दस ऐसे क्वेश्चन होंगे, टोटल दस मार्क के होंगे। सेक्शन बबीता में वेरी शॉर्ट होंगे और दो नंबर का एक क्वेश्चन होगा, नौ ऐसे क्वेश्चन होंगे और अठारह मार्क्स हो जाएंगे, टू नाइन जार एटीन, सेकंड क्लास में पढ़ा था। सेक्शन सी में शॉर्ट आंसर होंगे, तीन नंबर का एक क्वेश्चन होगा, ऐसे नौ क्वेश्चन होंगे और तकरीबन सत्ताईस क्वेश्चन होंगे। सेक्शन डी में लॉन्ग आंसर टाइप होंगे और पांच नंबर का एक क्वेश्चन, ऐसे तीन क्वेश्चन होंगे और टोटल पंद्रह नंबर होंगे। और कुल अगर इसको आप सम अप कर दो तो आपके पास सत्तर नंबर का पेपर बनना है। यहां पे सुन ले मेरी बात, इधर देख, तेरी नॉलेज चेक करेगा वो, तेरी मेमोरी चेक करेगा वो, एप्लीकेशन ऑफ केमिस्ट्री चेक करेगा वो, और तेरी थिंकिंग स्किल भी चेक करेगा वो। तो ये चीज ध्यान में रखना, जब टॉपिक पढ़ रहे हो तो उसको दिमाग खोल के पढ़ना। ऐसे ही नहीं है कि एक तरफ से वन शॉट चल रही है और दूसरी तरफ आप अपनी गर्लफ्रेंड के साथ गप्पे मार रहे हो कि ओ जानू कितने चैप्टर तैयार हुए तमका, हम का चार चैप्टर तैयार हो गया तमका। पता चले जब पेपर आए तो उस दिन आपने टॉपिक तैयार किए हो, सोचने की क्षमता आपकी बिल्कुल जीरो हो और वहां कुछ भी ना करके आए। बात समझ आया कि नहीं आया? आ गया सर समझ, आगे चलो, चलते हैं आगे। आगे हम, मैं पूरी स्ट्रेटेजी आपको बताता हूं करना क्या है। देखो आपके पास पांच दिन है, आज के दिन का छोड़ के, मतलब अभी आपका पेपर खत्म हुआ है तो आज का पेपर छोड़ के आपके पास पांच दिन है, ठीक। पांच दिन में अगर अच्छे से देखो तो तीन, चार, पांच, छह, सात और फिर आठ को आपका क्या है, पेपर है। आठ तारीख को आपका पेपर है, ठीक है। उसको तो आपने कंसीडर नहीं करना वो आठ वाली डेट को, ठीक। आपके पास कुल मिला के पांच दिन है। पांच दिन में जो पहला दिन है, मतलब कल का दिन है, उस दिन आपने दो चैप्टर करने। कौन कौन सा? Some basic concept of chemistry और स्ट्रक्चर ऑफ एटम, ठीक है। इसके आप वन शॉट देखोगे, आप मैं भी वन शॉट लाने वाला हूं, इसके बाद मैं वन शॉट ही डालूंगा। मैं भी, मेरा वन शॉट पसंद आता है तो मेरा वन शॉट देख लेना, उसमें मैं पूरे previous year question, important topic सारे डिस्कस करने वाला हूं। अगर मेरी समझ नहीं आती तो आप किसी और का वन शॉट भी देख सकते हो। ओके सर, ठीक। उसके बाद डे टू जो चार तारीख को, तो चार तारीख को आप पीरियोडिक क्लासिफिकेशन कर लेना और साथ साथ में केमिकल बॉन्डिंग कर लेना। बात समझ आई कि नहीं आई? उसके बाद डे थ्री दैट इज पांच तारीख को आपने थर्मोडायनामिक्स करना है और साथ में इक्विलिब्रियम और रेडॉक्स भी कर देना। रेडॉक्स बिल्कुल छोटा चैप्टर है, ये इसके साथ एडजस्ट हो जाएगा, ठीक।
डे फोर में आपने organic chemistry, some basic concept of organic chemistry और हाइड्रोकार्बन करने हैं। ये मैं डे फोर में इसलिए रख रहा हूं क्योंकि इसमें ज्यादा सारी चीजें याद करनी है। तो आप डे फोर वाले दिन अगर याद करोगे ना, उसके तुरंत दूसरे दिन पेपर है और यहां से 21 नंबर का आने वाला है। तो देख लो कि ये चैप्टर कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बात समझ आई कि नहीं आई? उसके बाद डे फाइव में आप करोगे सारा रिवीजन, शॉर्ट नोट्स बनाए होने चाहिए। जब आप ये देख रहे हो, ये देख रहे हो तो आपके पास शॉर्ट नोट थोड़े थोड़े बने होने चाहिए, आपने उसी से क्या करना है, रिवीजन करना है। बात समझ आया कि नहीं है? मुश्किल कुछ नहीं है, बस अपने दिमाग में ये चीज कर रख लो कि भाई दिन के दो चैप्टर मेरा काम है, दिन के दो चैप्टर मेरा काम है, दिन के दो चैप्टर मेरा काम है, तभी कर पाओगे, नहीं तो आप ऐसे नहीं कर पाओगे। ठीक है, जैसे सुस्त टीचर आके इधर पढ़ाते ना, ऐसे jkbose वाले, ये डमा टिक्का पटाखा पिटिक्का पटाखा, तो ऐसे सुस्तों की तरह बिल्कुल एनर्जी लाओ। दिन के दो चैप्टर मेरा काम है, मैं काम कंप्लीट करके सर की वीडियो पे आके क्या करूंगा, कमेंट करूंगा। ओके जी, अच्छा, उसके बाद मैं आपको अब टॉपिक्स बताने वाला हूं कि कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है। जैसे यूनिट वन है some basic concept of chemistry, सात नंबर का चैप्टर है ये। इसमें सबसे पहले इंपॉर्टेंट ऑफ केमिस्ट्री अच्छे से पढ़ना, मैटर उसकी टाइप्स और उसका स्टेट अच्छे से पढ़ना, लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन, इसमें पांच लॉज हैं वो पढ़ने हैं। ये मैंने बोला ना पीडीएफ में नहीं दिया हुआ मैंने, तो ये पांच लॉज हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। Law of conservation of mass, law of definite proportion, law of multiple proportion, Avogadro's law, Gay Lussac law, और इसमें से न्यूमेरिकल बनेगा ही बनेगा। डाल्टन एटॉमिक थ्योरी पढ़नी है, element, atom, molecule, atomic mass, molar mass का कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए। मोल कंसेप्ट में से न्यूमेरिकल बनेगा, न्यूमेरिकल बनेगा और मोल कंसेप्ट आपको आना चाहिए। Molecular formula, empirical formula, percentage composition पे भी सवाल बनेगा। और लास्ट है that is स्टोइकियोमेट्री, उसमें लिमिटिंग रिएजेंट के बारे में पढ़ के जाना। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है सारे जो आपको आने चाहिए। सर यूनिट टू पे चलो, देखो यूनिट टू है जो हमारा नौ नंबर का है, ठीक है। इसमें discovery of electron, proton, neutron, cathode rays experiment आना चाहिए, एटॉमिक नंबर, आइसोटॉप, आइसोबार आना चाहिए, Thomson model of an atom और उसकी limitation, Rutherford model of an atom उसकी limitation, Bohr model of an atom, shell, subshell, concept of orbital ये आना चाहिए, dual nature of light and matter, इसमें प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी आती है वो पढ़ लेना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम आता है वो पढ़ लेना, de Broglie equation most important है, Heisenberg uncertainty principle most important है, क्वांटम नंबर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, Aufbau rule, Pauli exclusion principle, Hund's rule और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको एलिमेंट्स की लिखनी आनी चाहिए। इसमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर आप पढ़ के जाओगे तो किसकी पढ़ के जाना, ए, वो सीरीज नहीं है डी सीरीज में, scandium, titanium, vanadium, chromium, chromium की पढ़ के जाना और कप्पर की पक्का आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वहां पे पूछेगा रीजन के साथ। अच्छा फिर क्या, classification of element and periodicity, ये चैप्टर नंबर छह चैप्टर है, मतलब ये छह नंबर का आता है, ब्रीफ हिस्ट्री बतानी है, इसमें Dobereiner triad, Newland, Mendeleev, modern periodic table पूरा पढ़ना है, पीरियोडिक रेडियस, आयोनिक रेडियस और इनर्ट गैस रेडियस के बारे में पता होना चाहिए, आयोनाइजेशन एनर्जी, इसके फैक्टर्स, इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी, इसके फैक्टर, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और वैलेंसी के बारे में आपको पता होना चाहिए। सर आप बड़े तेज तेज बोल रहे हो, क्यों नहीं बोलूँगा तेज, मास्टर का काम है तेज बोलना, मास्टर तेज होगा तो उसके बच्चे भी तेज होंगे। वाह क्या बात है सर। आगे चलते हैं, आगे क्या है, that is chemical bonding and molecular structure. ठीक, इसमें valence electron, ionic bond, covalent bond अच्छे से पढ़ के जाना, बॉन्ड पैरामीटर जैसे डबल बॉन्ड, बॉन्ड एंगल, ये सारी चीजें आपने पढ़ के जानी है। Lewis structure, polar character of covalent bond ये पढ़ना है, वीबीटी पढ़ना है, वीसीपीआर थ्योरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हाइब्रिडाइजेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहां पे थोड़ा बहुत हाइड्रोजन बॉन्ड के बारे में पढ़ लेना, हाइड्रोजन बॉन्ड के बारे में क्या करके जाना है, पढ़ के जाना है। ओके सर, उसके बाद थर्मोडायनामिक्स। थर्मोडायनामिक्स में सबसे पहले concept of system, types of system, surrounding पढ़ना है, वर्क, हीट, एनर्जी के बारे में पता होना चाहिए, intrinsic and extrinsic property, state function के बारे में पता होना चाहिए बशीर साहब, लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक पता होना चाहिए, internal energy, enthalpy, heat of heat capacity, specific heat के बारे में पता होना चाहिए, हेस लॉ पता होना चाहिए, हफीज साहब enthalpy of sublimation, atomin atom atomization, formation, combustion, ionization, dilution ये पता होना चाहिए, एंट्रोपी और स्पॉन्टेनियस और नॉन स्पॉन्टेनियस के बारे में पूरा कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए। वेरी गुड सर, क्या बोलते हो आप सर, बशीर को समझ आ गया तो सबको समझ आ गया। और मेरे प्यारे गुड्डू, इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम तकरीबन सात नंबर का आता है, इसमें इक्विलिब्रियम के बारे में बताना, फिजिकल इक्विलिब्रियम, केमिकल इक्विलिब्रियम, ये डायनामिक होता है। उसके बाद law of mass action, law of chemical equilibrium, equilibrium constant के बारे में बताना, ली चैटलियर प्रिंसिपल बहुत बार पूछा है, ठीक है, लॉजिकली पढ़ के जाना इसको, एसिड बेस के बारे में पढ़ना, स्ट्रॉन्ग वीक इलेक्ट्रोलाइट के बारे में पढ़ना, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन पढ़ना, पीएच के बारे में पढ़ के जाना, बफर सोल्यूशन के बारे में पढ़ के जाना, एंड सोलेबिलिटी प्रोडक्ट के बारे में भी बशीर साहब पढ़ के जाना। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको बता रहा हूं, ये पूरा टू एक्स पे देख लो, ठीक है। उसके बाद रेडॉक्स रिएक्शन में concept of oxidation reduction, redox reaction, oxidation number, balancing उसकी और application of the redox reaction. उसके बाद some basic concept of the organic chemistry, देखो ग्यारह नंबर का चैप्टर है, इसमें quantitative and qualitative and quantitative analysis करनी है, classification of organic compound, IUPAC पढ़ना है, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट जिसमें inductive effect, electromeric effect, resonance effect, hyper conjugation पढ़ना है, होमोलिटिक एंड हेटेरोलिटिक क्लीवेज पढ़नी है, इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल क्या होता है पढ़ के जाना, कार्बोकटाइन, कार्बोएनाइन फ्री रेडिकल ये कितने तरह के होते हैं, उनके स्टेबिलिटी ऑर्डर भी पढ़ के जाने हैं। Types of organic reaction that is substitution reaction, combustion reaction, ये भी पढ़ने हैं। इसके बाद है हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन भी तकरीबन 10 नंबर का है। इसमें एल्केन, एल्कीन, एल्काइन और एरोमेटिक कंपाउंड आते हैं। एल्केन को कैसे पढ़ना है, दैट इज नॉमेनक्लेचर पढ़ना है, इसमें आइसोमेरिज्म, कंफॉर्मेशन, इथेन, इथेन का पढ़ना है, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़नी है इसकी। Free radical mechanism of halo halogenation, combustion and pyrolysis भी पढ़ के जाना है। और कोई भी नेम्ड रिएक्शन आपने छोड़नी नहीं है मेरे बच्चे, नेम्ड रिएक्शन नहीं छोड़नी है, ठीक है। अगर आप नेम्ड रिएक्शन छोड़ोगे तो आप सबसे बड़े बेवकूफ हो, गधे हो। ऑर्गेनिक रिएक्शन में नेम्ड रिएक्शन पक्का आती है या कोई रूल हो तो उसको वो आता है। फिर एल्कीन में nomenclature, structure of double bond, geometrical isomerism, method of preparation, physical properties, chemical properties, addition reaction, Markovnikov rule, anti Markovnikov rule, that is peroxide में प्रेजेंट होता है, ozonolysis, oxidation, mechanism of electrophilic addition reaction. Best of luck मेरे प्यारे बच्चों, मैं चाहता हूं कि आपके नंबर बहुत ज्यादा हो और एट द एंड जो बच्चा सबसे ज्यादा नंबर लाएगा उसको मेरी तरफ से प्यारा सा गिफ्ट होगा मेरे ही पैसों का। ओके सर, चलो जी। अल्काइन में क्या है, that is nomenclature, structure of triple bond, method of preparation, physical properties, chemical properties, acidic nature of alkyne, addition reaction अच्छे से पढ़ के जाना अल्काइन की, ठीक है। जितनी एडिशन रिएक्शंस हैं, वाटर की एडिशन कैसे हो सकती है, हेलोजन की कैसे, हाइड्रोजन की कैसे, ये सारी चीजें पढ़ के जानी है। Aromatic compound, IUPAC nomenclature, benzene, resonance, aromaticity, और इसमें एक रूल होता है जिसको क्या बोलते हैं, हक्कल रूल। ये हक्कल रूल भी आपने अच्छे से पढ़ के जाना है। Chemical properties, mechanism of electrophile substitution reaction, that is sulfonation, halogenation, nitration, alkylation, acylation और directive influence of the functional group, ये सारी चीजें आपने अच्छे से पढ़ के जानी है। यहां पे हमारी स्लाइड हो जाती है खत्म। होप आपको ये वाली वीडियो बहुत बेनिफिशियल रही होगी। मैंने पूरी पूरी कोशिश की है कि मैं आपको बता सकूं कि पेपर का पैटर्न क्या है, स्ट्रेटेजी क्या रहने वाली है और टॉपिक क्या क्या रहने वाले हैं। और तुझे, तुझे तेरी मां की कसम अच्छे से पढ़ना स्टार्ट कर ले, नहीं तो पेपर बेकार जाएगा तेरा, रोएगा, वापस इसी वीडियो के अंदर आके कमेंट करेगा कि सर इसमें से तो कुछ आया ही नहीं, कुछ नहीं आया इसमें से। बेटा तू पढ़ेगा तो आएगा। अगर तुझे लास्ट वाले दिन आके, लास्ट वाले दिन तुझे ये वीडियो मिलेगी, उस दिन जाके देखेगा ये वीडियो और टॉपिक देखेगा और रातों रात एक एक टॉपिक के एक एक डेफिनेशन करके जाएगा, कुछ याद आएगा? कुछ नहीं याद आएगा। बोल चुका हूं, बड़ा डेड सब्जेक्ट है, समझ आया कि नहीं है? इसीलिए तो आपका सिलेबस कम किया है केमिस्ट्री का इतना, समझ आया कि नहीं आया? और जितना मैंने बोला उसको अच्छे से पढ़ना, और कोई भी डाउट हो मुझे कमेंट सेक्शन में करना कि सर मेरा ये डाउट है, ये डाउट है, ये डाउट है, मैं पक्का डाउट लूंगा। और मैं नंबर भी दे रहा हूं पीडीएफ फाइल के लिए, जिसके ये अभी जो नंबर नजर आ रहा है ये मेरा ही नंबर है। मैं आपको पर्सनली बहुत बहुत अटेंशन दूंगा, आपका साथ रहूंगा, और जो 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 चीज आपको भूलेगी, टॉपिक समझ नहीं आएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको वो चीज समझ आए, ठीक है। आ, मिलते हैं किसी और नई वीडियो में विद अ न्यू एनर्जी, मतलब वन शॉट में ही मिलेंगे। मैंने वादा किया है आपके लिए कि वन शॉट लाने हैं, चाहे मैं मर रहा हूं, हॉस्पिटल में हूं, कुछ भी हूं, देख रहे हैं मैं सोजा है मुंह, बीमार हूं मैं, ठीक है। तो वन शॉट तो मैंने लाने ही लाने हैं। आ, तो मिलते हैं वन शॉट्स में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, अल्लाह राखा, शुभ रात्रि, जय हिंद, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम।